हेलो एवरीवन तो मैं आई हूँ आज passport size photo निकालने। जापान में किस तरीके से passport size photo निकालते हैं मैं आपको दिखाऊँगी। तो ये पूरा एरिया है passport size photo निकालने। देख सकते हैं आप लोग इसमें सब प्रकार के दिखा रखे हैं आपको जैसे चाहिए सब चीज़ इसमें होता है। जापान में हमें स्टूडियो जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती जैसे इंडिया में जाते हैं। जापान में सेल्फ करना पड़ता है सब चीज़। तो ये पूरा स्टूडियो है उसका फ़ोटो खिंचाने के लिए। अब मैं इसके अंदर जाऊँगी दिखाऊँगी। ये देखिए छोटा सा कमरा जैसा है और इसमें एक बैठने के लिए चेयर है और ये कैमरा है, शीशा नहीं है, कैमरा है इसमें पर मेरा फेस दिख रहा है क्योंकि बाहर बहुत तेज़ धूप है। तो और ये है उसका नीचे सेटअप जिसमें हमने अटैच करके अपना फ़ोटो की सेटिंग वगैरह करनी है, जैसे फ़ोटो निकलेगी तो वो देख सकते हैं पूरा मैं आपको एरिया दिखाती हूँ, अंदर कुछ भी नहीं इस तरीके से होता है ये। अब इसमें मैं आपको दिखाऊँगी कि मैं किस तरीके से अपनी passport size photo निकालती हूँ। तो ये मैंने स्टडी करा और यहाँ पे हमने फ़ोटो सिलेक्ट करी तो मुझे ये चाहिए थी passport size ज़्यादा बड़ी नहीं तो मैंने इसको सिलेक्ट करी। अब इसमें हमने देखना होता है कौन सी चाहिए तो मैंने तीसरे नंबर का ऑप्शन दबाया तो ये दिखा दिया। अब इसने हमने फ़ोटो का रेट बताया है तो हमें छः फ़ोटो चाहिए थी। इधर पे हमने यस करना है तो यहाँ पे जापानीज़ में लिखा है हाई करके तो इसको हम दबाएँगे ओके। ये हो गया ओके, इसको भी हम करेंगे टच ओके। ये अब इधर पे दिखाया हमको इस तरीके से हमारी छः फ़ोटो है, बाहर शो करेंगे तो हम इसको भी ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ से हम डालेंगे पैसे पैसे भी यहीं पे करना पड़ता है, कोई भाई इधर पे कोई भी नहीं बैठेगा, सेल्फ है सब चीज़। तो हम अब यहाँ पे करेंगे सिलेक्ट, इस ऑप्शन को हमने सिलेक्ट करा और उसने देखो पैसे अंदर को खींच लिया है। अब यहाँ पे हमारा आगे का प्रोसेस दिखाएगा। तो अब ये हमसे बोल रहा है कि आप इस पोजीशन में बैठिए जिससे कि फ़ोटो अच्छी आए। तो आप देख सकते हैं उसने किस तरीके से नहीं बैठना है जैसे फ़ोटो ख़राब होगी वो भी शो कर रखा है। तो मैं दरवाज़ा अब बंद कर दूँगी और मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगी क्योंकि मुझे फ़ोटो लेनी है तो मुझे वो पर्दा को क्लोज़ करना पड़ेगा। तो ये मेरी फ़ोटो आ चुकी है इसमें और अब पर्दा कर दिया है मैंने क्लोज़। तो मैं देखो इस तरीके से दिख रही हूँ, मेरे फेस में लाइनिंग दिख रही है, मुझे इसके अकॉर्डिंग बैठना है कि ताकि मेरी फ़ोटो सही से आए, ना ज़्यादा इधर हो ना ज़्यादा उधर हो, आराम से बीच में मैं एकदम परफेक्ट तरीके से फ़ोटो आए। तो मैं यहाँ पे देखो अपने सेटिंग बैठा रही थी। सेटिंग बैठाने के बाद मुझे इसके जो बगल में लिखा हुआ है पूरा खांजी में लिखा है, तो जो मैं भी नहीं पढ़ पाती हूँ, तो इसको मैंने ऑप्शन को रेडी करने का है तो इसको मैं क्लिक करूँगी। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से दिखाएगा और मेरे को अब देखना ऊपर कैमरे में, तो मैं कैमरे में देख रही हूँ और यहाँ पे फ्लैश होगा। देखिए फ्लैश होने के बाद यहाँ पे आएगी मेरी फ़ोटो। अभी सर्चिंग में है तो ये आ चुकी है कुछ मेरी इस तरीके से फ़ोटो। ऐसा करने को आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, पर मैं सिर्फ दो बार करती हूँ क्योंकि सभी की जैसा होता है सिलेक्ट करने के लिए। तो मैं एक बार फिर से ट्राई करूँगी। तो मैंने कैमरे में फिर से टच करा और यहाँ पे फिर से मैंने अपनी लाइनिंग जो भी अपना सेटअप बैठाया, अपना सेटिंग करके इसको फिर से मैंने ओके करा।
ओके का जो बटन है उधर पे लिखा हुआ है, इसको फिर से मैंने ओके करने के बाद देखिए इस तरीके से आएगा। फिर से मेरी फ़ोटो खींची, मैं कैमरे की तरफ देख रही हूँ। तो कैमरे में देखने के बाद मेरी सेल्फ फ़ोटो होने के बाद तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फिर सर्चिंग हो रही है। सर्चिंग होने के बाद कुछ इस तरीके से आया। अब मेरे को इन दोनों में सिलेक्ट करना है कि कौन सी फ़ोटो ठीक है, तो मैं सेकंड वाली सिलेक्ट करूँगी। अब दोनों में से एक चॉइस करना है मैंने, तो इसलिए मैंने उसमें से सेकंड वाले को क्लिक करा। सेकंड वाला क्लिक करने के बाद उधर ऊपर भी शो कर रहा है, पता नहीं चल रहा है। शो करने के बाद मेरा जो लास्ट है नीचे कैमरा जैसा नहीं, उसके नीचे इसको मैंने दबाया। दबाने के बाद कुछ इस प्रकार से आया है। ये जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से सेटिंग करने का होता है कि फ़ोटो किस तरीके से आपने सेटअप बैठाना है। तो मैं वो सब कुछ ना करके सीधे ओके करती हूँ, क्योंकि मुझे खास कुछ करना नहीं है, इसलिए मैंने ओके कर दिया। फ़ोटो ही तो चाहिए, इसलिए करके ओके करके अब सर्चिंग हो रहा है। तो ये देखिए मेरी फ़ोटो इस तरीके से आ चुकी है। अब मुझे जो लिखा है उधर जापानीज़ में लिखा है, प्रिंट लिखा हुआ है प्रिंट, तो अब इसको मैंने प्रिंट करने के लिए ओके करना है। तो मैं अपने हस्बैंड से डिस्कस कर रही थी कि ये फ़ोटो ठीक है, मैं इसको ओके कर दूँ, तो उनने बोला हाँ ओके कर दे। तो अब मैं यहाँ पे इसको ओके कर दूँ, ये मैंने ओके कर दिया। ओके करने के बाद आपको बोल रहा है कि आपकी जो फ़ोटो है वो प्रिंटेड प्रोसेसर में है, तो थोड़ी देर बैठे रहे। तो यहाँ पे मेरा हो गया। अब मेरी यहाँ से प्रिंट होएगी फ़ोटो। तो पहले मैं सोची यहाँ से निकलेगी, पर यहाँ से नहीं निकल रही, प्रिंट होके वो बाहर से निकलेगी। यहाँ से निकलता है जैसे हम लोग का पैसे चेंज पैसे होते हैं वो निकलते हैं। तो ये मेरी बाहर से फ़ोटो निकल चुकी है और मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरीके से ये मेरी छः फ़ोटो निकल चुकी है। कटिंग हमें खुद करनी पड़ती, कटिंग करके अपना लो। तो, तो यही है हमारा जापान में प्रोसेस। तो आप देख सकते हैं ये पूरा एरिया इस तरीके से जगह जगह में जापान में बने होते हैं। तो आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब।